Hello friends, welcome back to my channel cook with Poonam में आपका स्वागत है। आज मैं आपके संग शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी रेसिपी लड्डू की। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो पैन में डालेंगे घी। तो मैंने यहाँ पे वन थर्ड घी घी लिया है, एक कप का तीन का एक भाग। और घी जब मेल्ट हो जाए तब इसमें ऐड करेंगे एक कप बेसन। तो इसमें बेसन को डाल देंगे और घी और बेसन को मिक्स कर देंगे। तो गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। तो लो फ्लेम पे बेसन को आराम से भुनना है, इसे तेज़ आंच पे नहीं भुनना है। तो गैस की फ्लेम को लो रखेंगे, ऐसे कंटिन्यू चलाते हुए इसे भून लेंगे। अगर आपको घी कम लगे तो आप इसमें एक से दो चम्मच घी ऐड कर सकते हैं। और इस लड्डू को बनाना बहुत ही सिंपल है, क्योंकि ये दस मिनट के अंदर ये लड्डू बन के रेडी हो जाती है। बेसन हमारा भुनना शुरू हो चुका है और जब बेसन भुन जाएगा तो इसमें से घी छोड़ देगा। तो इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए मैंने बेसन को भून लिया है। आप चाहें तो बेसन की जगह आप चना दाल से भी इसे बना सकते हैं। और ये हमारा बेसन भून चुका है। आप चाहें तो इसमें हल्दी भी डाल के इसे बना सकते हैं। तो इसे और एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो एक मिनट के बाद आप देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है। तो ये हमारा बेसन भून चुका है। तो अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे, क्योंकि पैन अभी भी गर्म है, बेसन जल सकता है। तो इसे चलाते हुए इसे ठंडा कर लेना है। आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी रख के इसे ठंडा कर सकते हैं। तो इसके बाद इसमें डालेंगे कुटी हुई इलायची, मिक्स करेंगे। मैंने पैन को गैस से उतार लिया है और इसे ठंडा होने के बाद इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे पाउडर शुगर। तो ये हमारा बेसन जो है वो ठंडा हो चुका है। तो इसमें ऐड कर देंगे पाउडर शुगर हाफ कप और इसे मिक्स कर देंगे। तो मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसके लड्डू बना लेंगे। तो आप अपने पसंद के हिसाब से छोटे बड़े साइज के लड्डू बना के रेडी कर लें और इसे गार्निश करेंगे काजू और किशमिश से। तो आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब बिल्कुल ही फ्री है।